ओवैसी लगातार अपने भाषणों में मजहब की बात कर रहे हैं, मुसलमानों को दीन के नाम पर एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं। बीजेपी मांग कर रही है कि चुनाव आयोग को ओवैसी के बयान पर, उनके चुनाव प्रचार करने के तरीकों पर सख्त एक्शन लेना चाहिए।
इन पर तो तुरंत एक्शन लेना चाहिए इलेक्शन कमीशन, क्योंकि जब इतना पब्लिक में ये लोग ये कह रहे हैं कि बीफ काटो और खाओ, और वो लोग रिलीजन के नाम पर भी, जैसे कि वो लोग मस्जिद के नाम पर वोट पूछ रहे हैं, दिसंबर 6 का नाम छेड़कर वोट पूछ रहे हैं, बाबरी मस्जिद का नाम छेड़कर वोट पूछ रहे हैं, तो ताजुब की बात है ये सारे एक ऐसे पढ़े लिखे बैरिस्टर साहब के मुंह से निकल रहा है। और इससे भी तो दर्दनाक बात तो ये है कि वो मुसलमान को एक बीफ किस हद तक छोड़ दिए हैं, तो उनको बीफ काटने और बीफ खाने से आगे बढ़ना नहीं है उनके हिसाब से। उनको तो सिर्फ लोगों से दो ही दो बात करने का है, एक मजहब का बात करना है, एक बीफ का बात करना है। ये भी बीफ का बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनको पता है कि बीफ में गाय भी आती है और गाय काटना इस देश में मना है। ऐसा कहने से वो हिंदुओं के लिए सेंसिटिव बात बन सकती है और उनकी एक अपना प्रार्थना करने वाले ग-, गौ माता के खिलाफ बात कर रहे हैं। तो बस भड़काने के अलावा उनके पास कुछ नहीं है।
बीजेपी आरोप लगा रही है कि ओवैसी मुसलमानों को भड़का रहे हैं, वहीं ओवैसी मुसलमानों से बढ़ चढ़कर वोट डालने की अपील कर रहे हैं और इसके लिए वो फुल राउंड में अपना भड़काऊ टेप बजा रहे हैं। हालांकि अब तक दोनों चरण में जितने भी मुस्लिम बहुल सीटें हैं वहां वोट प्रतिशत गिरा जरूर है, लेकिन दूसरी सीटों के मुकाबले मुस्लिम बहुल सीटों का वोट परसेंटेज बहुत ज्यादा बेहतर रहा। लेकिन ओवैसी चाहते हैं कि ये कसर भी पूरी हो जाए। ओवैसी ऐसा क्यों कह रहे हैं, इसे समझने के लिए मैं आपको दूसरे फेज की कुछ मुस्लिम बहुल सीटों का वोटिंग ट्रेंड दिखाती हूं, जहां मुसलमानों की आबादी 30% से ज्यादा है। दूसरे फेज पे यूपी की दो मुस्लिम सीटों से इस पूरी तस्वीर को आप समझिए। हेमा मालिनी की सीट मथुरा में इस बार 12% तक वोट घटा, वहीं अमरोहा में 64% वोटिंग हुई। 2019 के मुकाबले यहां 7% वोट घटा, जबकि मेरठ में 58% वोटिंग हुई, जबकि 2019 के चुनाव में यहां 64% वोट पड़े थे। इसी तरह अगर बिहार की बात करें तो वहां भी मुस्लिम बहुल सीट देखिए, जहां किशनगंज से ओवैसी ने अपना कैंडिडेट भी उतारा था। किशनगंज में 65% मुसलमान वोट हैं। 2019 के चुनाव में यहां करीब 66% वोट पड़े थे, जबकि इस बार 2 परसेंटेज वोट यानी कि 64% वोटिंग ही हुई। वहीं 42% मुसलमान वाले कटिहार में इस बार 64% मतदान हुआ, जो कि पिछले चुनाव के मुकाबले 3% कम था।
वहीं बंगाल की अगर बात करें तो बंगाल की रायगंज मुस्लिम बहुल सीट पर तीन परसेंट वोट्स कम पड़े। 2019 के चुनाव में रायगंज सीट पर नवासी परसेंट वोटिंग हुई थी, जबकि 2024 में छिहत्तर परसेंट वोट रिकॉर्ड किया गया था। अब अगर बात करें तो ये केरल की भी बात करते हैं तो केरल में किस तरीके से यहां पर वोटिंग परसेंटेज घटा है, वहां पर भी वायनाड सीट जहां से राहुल गांधी कैंडिडेट हैं, वहां पर मुस्लिम वोट परसेंटेज इकतालीस परसेंट है। 2019 में अस्सी दशमलव तीन सात प्रतिशत वोट पड़े थे और 2024 यानी कि कल जब वहां पर वोटिंग हुई तो तिहत्तर दशमलव पांच सात परसेंट वोटिंग हुई, सात परसेंट वोट वोटिंग परसेंटेज कम हुआ है।